रो रहा है आधा भारत। एबी डिविलियर्स के बाद एक और दिग्गज खिलाड़ी ने सभी को हैरान करते हुए वनडे क्रिकेट से लिया संन्यास। शोएब मलिक पाकिस्तान क्रिकेट के सबसे महानतम ऑलराउंडर खिलाड़ियों में से एक है। 36 वर्षीय मलिक ने वर्ष 1999 में वेस्टइंडीज के विरुद्ध शारजाह के मैदान से अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू किया था। हालाँकि वर्ष 2015 में इंग्लैंड के विरुद्ध खेली गई सीरीज के दौरान वे टेस्ट क्रिकेट से पहले से संन्यास ले चुके हैं। वर्ष 2015 में ही मलिक ने पाँच वर्षों के लंबे ब्रेक के बाद टेस्ट में शानदार दोहरा शतक लगाया था, लेकिन सीमित ओवर क्रिकेट खेलने के इरादे से उन्होंने टेस्ट क्रिकेट को अलविदा कह दिया था। इसी वर्ष में शोएब मलिक ने संकेत दिए थे कि अगले वर्ष इंग्लैंड और वेल्स में खेला जाने वाले आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 उनके करियर का आखिरी 50 ओवर क्रिकेट टूर्नामेंट होगा। हाल में मलिक ने ये आधिकारिक भी कर दिया है कि वर्ल्ड कप के बाद वे वनडे क्रिकेट से संन्यास ले लेंगे। हालाँकि उनका ये भी कहना है कि वे अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट आगे भी खेलते रहेंगे। पाकिस्तान के अनुसार शोएब मलिक ने कहा, वर्ल्ड कप 2019 मेरे करियर का आखिरी 50 ओवर इवेंट होगा, लेकिन अगर मैं फिटनेस कायम रखता हूं तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2020 तक टी ट्वेंटी खेलना जारी रखूंगा। शोएब मलिक का अंतर्राष्ट्रीय करियर। शोएब मलिक ने अपने 35 टेस्ट के करियर में 60 पारियों में 35.14 की औसत से एक हज़ार आठ सौ अट्ठानवे रन बनाए। इस दौरान उन्होंने तीन शतक और आठ अर्धशतक भी लगाए। टेस्ट क्रिकेट में मलिक का सर्वोच्च करियर स्कोर 245 रन है। शोएब मलिक ने अपने वनडे करियर के दौरान अब तक दो सौ इकसठ मैच खेले हैं। इस दौरान उन्होंने 236 पारियों में 35.22 की औसत से 6,975 रन बनाए। इस दौरान मलिक ने नौ शतक और इकतालीस अर्धशतक लगाए हैं। वर्ष 2006 में अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में डेब्यू करने वाले शोएब मलिक ने अब तक अपने करियर के अट्ठानवे टी ट्वेंटी खेले हैं। इस दौरान उन्होंने इकतीस दशमलव शून्य सात की औसत और एक सौ बाईस दशमलव एक सात की स्ट्राइक रेट से उन्नीस सौ नवासी रन बनाए हैं। मलिक ने अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में सात अर्धशतक भी लगाए हैं।